नमस्कार, स्वागत है आपका cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। वक्त हो चुका है मॉर्निंग न्यूज का, तो आइए शुरू करते हैं आज की और इस वक्त की बड़ी खबरों का सिलसिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने विदेश दौरे पर हैं, जिसमें वो बुधवार को पोलैंड के लिए रवाना हुए थे। वहीं आज वो यहीं रुकेंगे। बता दें कि पिछले पैंतालीस साल में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की ये पहली पोलैंड यात्रा है। यहाँ मौजूद भारतीय समुदाय के लोगों से भी प्रधानमंत्री मोदी मुलाकात करेंगे। आज सीएम योगी आदित्यनाथ मुजफ्फरनगर में रोजगार मेले का शुभारंभ करेंगे। साथ ही युवाओं को नियुक्ति पत्र और छात्रों को लैपटॉप भी वितरित करेंगे। बता दें कि इस रोजगार मेले में पचास से ज्यादा कंपनियां शामिल होंगी। आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने पलामू दौरे पर रहेंगे। बता दें कि सीएम का पलामू के चियाकी हवाई अड्डा पर कार्यक्रम होना है। इस कार्यक्रम में सीएम मैया सम्मान योजना के तहत लाभुकों को पहली किश्त का राशि जारी करेंगे। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के निवास में हर सप्ताह गुरुवार को जनदर्शन कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है, जिसमें लोग अपनी समस्याओं के समाधान के लिए पहुंचते हैं। लेकिन आज होने वाला जनदर्शन कार्यक्रम अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है। कजरी तीज सुहाग पर्व है। इस दिन व्रत रखने से वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि आती है। भाद्रपद मास में कृष्ण पक्ष की तृतीया को कजरी तीज का त्योहार मनाया जाता है। इस साल ये त्योहार बाईस अगस्त को मनाया जाएगा। टी वी एस मोटर इंडिया अपने न्यू जनरेशन मॉडल को भारतीय बाजार में उतारने के लिए तैयार है। टी वी एस जुपिटर एक सौ दस कई लेटेस्ट फीचर्स के साथ आज लॉन्च होने जा रहा है। टी वी एस मोटर कंपनी अपने सोशल मीडिया हैंडल से इस स्कूटर की लॉन्चिंग से जुड़े अपडेट भी शेयर कर रही है। आज और तेईस अगस्त को दिल्ली एन सी आर के प्रमुख ऑटो टैक्सी चालक संगठनों ने हड़ताल की घोषणा की है। इस दौरान दो दिनों तक तकरीबन चार लाख यात्री वाहनों के सड़कों पर न उतरने की आशंका रहेगी। बता दें कि हड़ताल से ऑटो टैक्सी और ऐप आधारित कैब सेवा प्रभावित रहेगी। दिल्ली आबकारी नीति से जुड़े कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार बी आर एस नेता के कविता की जमानत याचिका पर आज ई डी अपना जवाब दाखिल करेगी, जिसके बाद सत्ताईस अगस्त को मामले की सुनवाई की जाएगी। त्रिपुरा में भारी बारिश की चेतावनी के चलते मुख्यमंत्री माणिक शाह ने दो दिनों के लिए राज्य के स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया था, जिसके चलते आज भी राज्य के सभी स्कूल बंद रहेंगे। दिल्ली में कई इलाकों में आज झमाझम बरसात के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक आज दिल्ली के कई इलाकों में तेज बारिश के साथ साथ बिजली की चमक को भी देखा जा सकता है। वक्त हो चुका है इतिहास का, तो आइए जानते हैं आज का दिन क्यों है कुछ खास।
आज ही के दिन अठारह सौ इक्यावन में ऑस्ट्रेलिया में सोने की खानों के इलाके की खोज हुई थी। आज ही के दिन अठारह सौ चौरानवे में नेटाल भारतीय कांग्रेस की स्थापना महात्मा गांधी द्वारा की गई थी। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ अठहत्तर में केन्या के पहले राष्ट्रपति जोमो केन्याता का तिरासी साल की उम्र में निधन हुआ था। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ चौबीस में हिंदी के प्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई का जन्म हुआ था। आज के दिन सन उन्नीस सौ इक्कीस में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने विदेशी वस्त्रों की होली जलाई थी। फिलहाल के लिए मॉर्निंग न्यूज में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews bharat.